सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं त्रिशला यादव। स्वागत है आपका Prime TV के खास सेगमेंट हेल्थ मंत्रा में, जिसमें हम आपकी मुलाकात अलग-अलग डॉक्टर से कराते हैं और उनसे आपकी समस्या के जो समाधान है उसके बारे में जानते हैं। और इसी कड़ी में आज हमारे साथ डॉक्टर समीर सिंह मौजूद हैं, जो कि एक होम्योपैथी के डॉक्टर हैं और आज उनसे जानेंगे कि होम्योपैथी किस तरह से कारगर है। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे साथ।
बहुत बहुत धन्यवाद सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार।
सर, पहले की होम्योपैथी और अब की होम्योपैथी में कितना बदलाव आया है?
काफ़ी बदलाव आया है, लोग अब काफ़ी जागरूक हो गए हैं और मॉडर्न मेडिसिन का अभी कोरोना में भी लोगों ने असर देखा है। जब दवाइयाँ नहीं काम कर रही थी तो डॉक्टरों ने स्टेरॉइड्स दिए और स्टेरॉइड्स की वजह से धीरे धीरे लोगों की इम्यूनिटी लो होती गई। इम्यूनिटी लो हुई तो उनको नई बीमारियों ने आके जकड़ लिया। तो वहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भी जो आयुष मंत्रालय बनाया है, उन डॉक्टरों को भी बोला कि आप लोग हेल्प कीजिए। आयुर्वेदिक, होम्योपैथिक और नेचुरोपैथिक डॉक्टरों का बहुत बड़ा रोल रहा है हमारे इस पैंडमिक से लड़ने के लिए। और ये दवाइयाँ बिना किसी साइड इफ़ेक्ट की इम्यूनिटी को बढ़ाती हैं और पेशेंट को टाइम थोड़ा सा लगता है, लेकिन रिकवर करने में और बिना किसी हार्मफुल इफ़ेक्ट के इफ़ेक्टिव होती हैं।
हमें बात कोरोना की करी सर, तो कोरोना एक वायरल इन्फेक्शन था और अभी मौसम बदलने वाला फिर से, जो सीजनल दिक्कत है, जैसे कि बारिश का मौसम आएगा तो कई तरह के वायरसेस फैलेंगे, लोगों को वायरल फीवर, सीजनल फीवर आता है, तो इसमें homeopathic medicine किस तरह से कारगर है?
यस जी, बहुत अच्छा आपने सवाल पूछा है। वायरल डिजीज़ बेसिकली जब भी चेंज ऑफ वेदर होता है, मौसम जब चेंज हो रहा होता है या आपको लू लग गई जैसे, तो आपकी इम्यूनिटी एकदम से लो हो जाती है और वायरल डिजीज़ेस बहुत तेज़ी से पाँव पसारती हैं।
जी जी
और वायरल डिजीज़ में हम जान लेते हैं होता क्या है। जब भी वायरल डिजीज़ हो जाएगी सबसे पहले आपको बुखार होगा।
जी।
बुखार के अलावा बहुत हाई डिग्री का टेम्परेचर राइज होता है, बॉडी एक होता है, छींक आना, गला खराब हो जाना। और वायरल फीवर एक बार हो गया, अगर इसको ट्रीटेबल, अगर उसको इसका इलाज ना किया गया तो ये लंबा खिंच जाता है, 10 से 15 दिन। और फिर वो लगातार मरीज को, चाहे बच्चा हो या बड़ा हो या बुजुर्ग हो या महिलाएं हों, तो काफ़ी समय तक बीमार कर सकता है।
बॉडी को भी वीक कर देता है viral.
बॉडी को बहुत वीक कर देता है, बॉडी बहुत ज़्यादा इम्यूनिटी लो हो जाती है और तमाम तरह के इन्फेक्शन होने के चांसेस भी बहुत हो जाते हैं। तो जनरली इन्फ्लुएंजा वायरस बहुत कॉमन है।
Okay.
Influenza A, B, C, D इस तरह के वायरस होते हैं। तो इन्फ्लुएंजा वायरस में होम्योपैथी में, होम्योपैथी का सिद्धांत है सिमिलिया सिमिलिबस क्यूरेंटर, यानी कि जहर जहर को मारता है।
okay
तो इन्फ्लुएंजा वायरस से ही बनाई गई दवा इन्फ्लुएंजिनम, ये अगर प्रिवेंटिव मेडिसिन के तौर पे कहते हैं, prevention is better than cure, अगर आपको पहले से ये मेडिसिन दे दी जाए तो चांसेस ये होते हैं पर्सन को इन्फेक्शन ना हो।
okay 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 ओके।
और होम्योपैथिक दवाइयाँ इन्फ्लुएंजनम जब दी जाती है तो उसका इम्यूनिटी लेवल बढ़ जाता है और इन्फेक्शन से बॉडी की फाइट करने की कैपेसिटी बढ़ जाती है। जो हमारी डब्ल्यू बी सीज हैं, हमारी रेड सेल्स हैं, वो एक्टिव हो जाती हैं और हमको इन्फेक्शन फिर नहीं होता है।
अभी हमने इन्फेक्शन की बात करी, कोरोना के नए एक वेरिएंट एक्सी एक्सी भी सामने आ रहा है कि लोगों को तमाम इससे दिक्कतें हैं कि अब नया वेरिएंट आ रहा है, मौसम भी बदलने वाला है, वायरल भी होगा, तो इसमें किस तरह से लोग किस तरह की दवाइयों का होम्योपैथी का प्रयोग करें कि पहले से हम अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग कर सकें?
जी, मैं दर्शकों को बताना चाहूँगा, जो बहुत अच्छा आपने सवाल पूछा कि वेरिएंट जो बदल जाता है। अब देखिए, वायरस के ही कोई भी मॉडर्न मेडिसिन ने आज तक वायरल डिजीज़ की कोई दवा नहीं बना पाई है।
बिल्कुल।
क्यों नहीं बना पाई है? तमाम पैंडेमिक पहले होते थे, वायरल अगर आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन है उसके एंटीबायोटिक है उससे कंट्रोल हो जाता है, लेकिन वायरल डिजीज़ हमेशा जीनोम बदल जाता है। स्वाइन फ्लू का ही देखिए कितना तेजी से चेंज हुआ, कोरोना का जीनोम हमेशा वायरस स्ट्रेन चेंज होता रहता है।
जी जी।
तो इसमें आपको होम्योपैथी का बहुत बड़ा रोल, होम्योपैथी और जो नेचुरल दवाइयाँ हैं जिससे कि हमारी बॉडी की इम्यूनिटी बढ़े, उसका यहाँ पे रोल आता है।
जी।
क्योंकि वही जो जनरली होता क्या है, जो मॉडर्न मेडिसिन में डॉक्टर्स क्या करते हैं, उनके पास अगर वायरल फीवर का पेशेंट आया तो उसको दर्द कम करने की, बुखार कम करने के लिए पैरासीटामॉल ये सब दे दिया, लेकिन वो वायरल डिजीज़ जाती नहीं है और वो पेशेंट धीरे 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 काफ़ी वीक हो जाता है। और उसको अगर वीक होने के बाद अगर उसकी इम्यूनिटी कम है, शुगर है, बीपी है ऑलरेडी उसको आजकल की, हाँ पहले से दिक्कत हो तो वो दिक्कतें और बढ़ जाती हैं।
पहले से कोई दिक्कत है।
तो इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि उस पर्सन को अपनी डाइट का बहुत ध्यान रखना चाहिए। और ऐसी चीज़ें आपने देखा कि नेचुरल जितनी भी चीज़ें हैं, जो कि विटामिन सी हो या ये गिलोय है और बाकी नेचुरल चीज़ें आंवला है, इन सब का रोल बहुत बढ़ा है। लोगों ने काफ़ी जो अपनी डाइट को सही करके काफ़ी लोग बचे हैं। जो लोग हॉस्पिटल नहीं पहुँचे हैं वो लोग जल्दी स्वस्थ हो गए हैं, घर का खाना खा के और अपनी अच्छी डाइट करके वो जल्दी स्वस्थ हुए हैं।
हम्म। जैसे कि कई मल्टीविटामिन्स कोरोना के दौरान दिए गए हैं कि ए टू जेड जो एक कॉमन था सबको दिया जा रहा था और तमाम तरह के, तो कैसे क्या कुछ मल्टीविटामिन्स जो है होम्योपैथी में भी अवेलेबल हैं?
हम्म हम्म हम्म। मल्टीविटामिन नहीं, यहाँ पे हम लोग सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट देते हैं। बहुत सी मेडिसिन हैं जो कि हमारी इम्यूनिटी बढ़ाती हैं, जैसे आर्सेनिक एल्बम एक मेडिसिन जो कि जीनस, यस, पूरी मतलब ये हालत था कि हम लोगों ने एक पेटी की पेटी मंगा के लोगों को डिस्ट्रीब्यूट करा था, ये दवा मिल ही नहीं रही थी।
जी। ये कोरोना के समय में भी बहुत कॉमन थी। जी। ओके।
लोगों ने इसको स्टॉक करना शुरू कर दिया था, जबकि ऐसा नहीं, आर्सेनिक के अलावा और भी दवाइयाँ थी। तो वो क्या करती, आर्सेनिक का ये, ये नहीं कि कोरोना की मेडिसिन थी, किसी भी वायरल डिजीज़ में आर्सेनिक एल्बम जो कि एक पॉइजन से बनती है, आर्सेनिक एक पॉइजन है, तो उससे बनती है और उसको अगर दिया जाता है तो इम्यूनिटी लेवल बढ़ जाता है, बॉडी की इन्फेक्शन से फाइट करने की कैपेसिटी बढ़ जाती है।
जी जी। जी जी जी। ओके। ओके।
तो आर्सेनिक बहुत इफेक्टिव था। आर्सेनिक के साथ साथ में कुछ और दवाइयाँ थी, यूपिटोरियम या बेलाडोना, तो वो भी काफ़ी थी और ये मार्केट में शार्ट हो गई थी। लोगों ने इतना खरीद खरीद के रख लिया था कि पूछिए मत।
हाँ, उस वक्त तो शॉर्टेज डॉक्टर हर दवाइयों की हो रही थी।
हाँ, जैसे रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन के लिए एक बहुत कॉमन दवा थी, अस्थमा की दवा होती है, कार्डियक अस्थमा के एस्पिडोस्पर्मा।
जी।
अब किसी ने वायरल कर दिया उसको व्हाट्सएप पे, आजकल सोशल मीडिया का ज़माना है, बहुत तेज़ी से वायरल हुआ वो और मार्केट से वो दवा ही गायब हो गई।
सोशल मीडिया का ज़माना।
हम लोगों को जो जेन्युइन पेशेंट रहता था उसको देने के लिए भी अवेलेबल नहीं रहती थी। तो काफ़ी लोगों ने जागरूक रहे हैं, तो उन्होंने अपना अगर ट्रीटमेंट लिया है नेचुरल दवाइयाँ होम्योपैथी, तो उससे काफ़ी उनको लाभ हुआ था।
जी डॉक्टर, अभी आपने बताया कि कई दवाइयाँ ऐसी थी कोरोना के वक्त में, या फिर कोई भी वायरल जब आता है तो कई दवाइयाँ मार्केट से गायब हो जाती हैं, जो एक्चुअल में ज़रूरतमंद होता है उसको नहीं मिल पाता। तो ऐसे में जिनको नहीं दिक्कत है वो जो दवाइयाँ खाते हैं, पहले से ही प्रिकॉशन लेते हैं, वो कितना हार्मफुल हो सकता है?
जी, कभी-कभी भी ओवरडोजिंग भी, जिसको बोलते हैं मेडिसिनल ओवरडोजिंग, होम्योपैथिक दवाइयाँ भी नुकसान करती हैं।
जी। ओके।
कई बार लोग कहते हैं होम्योपैथिक दवाइयाँ तो नुकसान नहीं, नहीं ऐसा नहीं है।
होम्योपैथिक ओवरडोजिंग नहीं होती है।
अगर कुछ हाई पोटेंसी की दवाइयाँ जैसे 30 के ऊपर 200 या वन एम टेन एम पोटेंसी की दवाइयाँ लगातार ले ली जाए तो इरिवर्सिबल पैथोलॉजिकल चेंजेस हो जाते हैं, जो कि किसी भी मेडिसिन से फिर ठीक ही नहीं होते हैं।
ओके।
और कोई दुनिया में ऐसी टेक्निक नहीं है जिससे पता लगा ले कि ये किस दवाई से हुआ है। तो इसलिए बिना डॉक्टर के सलाह लिए और कभी भी ओवरडोजिंग नहीं करनी चाहिए। डॉक्टर से मिलिए, आपके आसपास जो भी होम्योपैथिक डॉक्टर है, और फिर उनसे सलाह लेके तब जितनी ज़रूरत हो उतनी ही दवा ले, उसको स्टॉक करके रखने की ज़रूरत नहीं।
जी।
कई बार लोग बोलते हैं, हम लोग बोलते हैं कि इतने दिन खा लीजिएगा, लोग कहते हैं नहीं नहीं मैं इसको लगातार और खा लूँ तो उससे और तो ज़्यादा, कई बार लोग ज़्यादा खा लेते हैं, ज़्यादा नहीं खाना है, जो उसकी डोज है उतनी ही लेनी है।
ओवरडोजिंग। डॉक्टर अभी जो है धूल बहुत, डस्ट बहुत उड़ते हैं, एलर्जी की जो मेजर प्रॉब्लम है, इन्फेक्शन की, उसमें साइनस भी आता है, तो उसके लिए होम्योपैथी कैसे कारगर है? इस समय में सबसे ज़्यादा लोगों को एलर्जी की प्रॉब्लम होती है डस्ट से, कभी हम एसी में हैं निकल के बाहर तुरंत धूप में जा रहे हैं, तो इसके लिए कौन सी होम्योपैथी की दवाइयाँ अवेलेबल है और क्या कुछ कारगर है होम्योपैथी की दवाइयाँ?
जी। अ, जी, इसको बोलते हैं sign itis means inflammation, sinusitis, pharyngitis, गले का इन्फ्लेमेशन हो गया, वायस बास का लैरिंजाइटिस, कंजंक्टिवाइटिस, ये बहुत कॉमन है जब भी मौसम चेंज होते रहते हैं।
जी। जी।
अब इसमें जब भी ये इन्फेक्शन हो जाता है तो होम्योपैथी इसमें काफ़ी कारगर। आइटिस मीन्स इन्फ्लेमेशन, इन्फ्लेमेशन में रेडनेस, टेंडरनेस, स्वेलिंग, पेन, ये पांच साइन होते हैं जो कि हाँ थ्रोट में पेन होने लगता है।
या हाँ, थ्रोट में पेन होते हैं, आईज में रेडनेस आती है। जी।
जी, तो ये इन्फ्लेमेशन होने की वजह से होता है। इसमें होम्योपैथिक दवाइयाँ बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। अभी बांग्ला कुछ साल पहले की बात है, कंजंक्टिवाइटिस बहुत तेज़ी से फैल, कंजंक्टिवाइटिस जब अगर किसी को एक को हो गया तो पूरे घर को होना ही होना है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा कंटेजियस होता है।
जी। ओके। ओके।
तो वो किसी की आंख लाल हो गई, आप उसके सामने बैठे हैं तो आपको भी वायरस से इन्फेक्शन हो जाएगा।
तो आपकी भी हो जाए। जी।
तो उसमें होम्योपैथिक में कुछ दवाइयाँ हैं, यूफ्रेशिया है, आर्सेनिक है, बेलाडोना है, जेलसीमियम है, बहुत इफ़ेक्टिव हैं और दो से तीन दिन के अंदर ये कम्प्लीटली ठीक कर देती है। और होम्योपैथी में एक आई ड्रॉप है, मैं अपने दर्शकों को बताऊंगा, वो हमेशा घर पे रह के रखें, या आई ब्राइट या यूफ्रेशिया नाम से आई, उसका नाम ही है आई ब्राइट।
जी। ओके।
उसकी पत्तियां बिल्कुल आंख की तरह से होती हैं, कहा मैंने जैसे सिमिलिया सिमिलिबस कुरेंटर, तो उस दवा को डालने से आंख की कोई भी प्रॉब्लम हो, इन्फेक्शन हो, पानी आ रहा हो या कंजंक्टिवाइटिस हो गया हो, तो उस पर तुरंत आराम मिलता है।
ओके जी। क्योंकि इस वक्त में ये मेजर प्रॉब्लम है, आई रेडनेस जो आई की है, वाटरी रनी आई होना, हम्म ये मेजर
जी। पोल्यूशन की वजह से भी बहुत है। आजकल आपने देखा, अब देखिए फिर भी अब गाड़ियां जब से कोरोना ख़त्म हुआ, लोग गाड़ियों का पोल्यूशन इतना बहुत ज़्यादा पोल्यूशन की वजह से भी थ्रोट इन्फेक्शन, चेस्ट इन्फेक्शन हो रहा है।
हम्म बाहर निकल रहे हैं।
तो होम्योपैथिक दवाइयाँ इसमें बहुत कारगर हैं। ब्रोमियम एक मेडिसिन है जो कि जो फ्यूम्स हैं, वो धुआं धूल धक्कड़ से इन्फेक्शन होता है लंग्स में, और ब्रोंकाइटिस होने के बहुत चांसेस।
जी।
आजकल यंग जनरेशन में जो लोग ट्रैफिक में ज़्यादा रहते हैं, ट्रैफिक पुलिस हैं, या जो लोग मार्केटिंग में हैं, जो लोग एक्सपोजर ज़्यादा रहता है, उनको ब्रोंकाइटिस होने के बहुत चांसेस होते हैं।
तो ब्रोंकाइटिस
आजकल दिल्ली और हमारा लखनऊ तो एक पोल्यूशन कैपिटल हो गया है।
लखनऊ भी पॉल्यूशन में अब उसी एक कैडर में आ रहा है।
जी जी जी।
ये तो रही नॉर्मल डिजीज़ की बात। अगर बात करें जो मेजर डिजीज़ है, जैसे कि किडनी स्टोन हो गया, कैंसर हो गया, तो इन सब में जो होम्योपैथी है वो कैसे कारगर है? लोगों का एक मिथ है, होम्योपैथी को मीठी गोली समझते हैं, उन्हें इंस्टेंट आराम नहीं मिलता, इसलिए वो जाते हैं एलोपैथी खाते हैं। तो सबसे पहले डॉक्टर जो मिथ है लोगों का कि मीठी गोली समझ के लोग नहीं प्रेफर करते हैं, ये कहाँ तक लोगों का मानना सही है?
जी जी जी। लेकिन लेकिन आपको मैं बहुत अच्छा आपने सवाल पूछा है। मैं आपको बता दूं, आजकल जितने भी सर्जन्स हैं, आप उनके पास जाओगे तो ज़रूर एक बार वो बोलेंगे, चाहे आप पीजीआई या अच्छे अच्छे हॉस्पिटल्स में, कि अगर आपको गॉलब्लेडर स्टोन हो गया तब तो उसका कोई इलाज नहीं है, मोस्टली आपको सर्जरी कराना पड़ता है।
जी। जी। ऑपरेट ही होता है वो। जी।
लेकिन किडनी स्टोन है तो डॉक्टर आपको पहले सलाह देगा, जाओ किसी होम्योपैथिक डॉक्टर को पकड़ो और दवाइयाँ करो, किडनी स्टोन ठीक हो जाएगा।
जी।
अच्छा, होता क्या है जी, किडनी के लिए होता क्या है, किडनी स्टोन मान लीजिए आपको हो गया, आपने सर्जरी करा ली, लेकिन क्या गारंटी कि फिर नहीं होगा, फिर स्टोन बनने लगे।
किडनी के लिए कितना इफेक्टिव है डॉक्टर होम्योपैथी? जी।
होता क्यों है, हम दर्शकों को बता दें। मान लीजिए आपकी कैल्शियम मेटाबॉलिज्म गड़बड़ है, जैसे आपका जो कैल्शियम आपके बोन में एब्जॉर्ब होना चाहिए, वो बोन में ना जाके आपकी मेटाबॉलिज्म गड़बड़, वो कैल्शियम ब्लड में आ जाता है और वो फिर फिल्टर हो गए होने के लिए किडनी में पहुंचता, वहाँ इकट्ठा होने लगता है।
जी जी। ओके।
तो जब तक कैल्शियम मेटाबॉलिज्म नहीं ठीक होगी तब तक नहीं, कोई होम्योपैथी की ऐसी दवा नहीं होता रहेगा, कोई ऐसी दवा नहीं कि वो गई और स्टोन को तोड़ दिया।
ओके। तब तक आपको स्टोन होता रहेगा। जी। हम्म।
इस प्रोसेस को होम्योपैथिक दवाइयाँ ख़त्म कर देती हैं। और हाइड्रोथेरेपी यानी पानी खूब ज़्यादा पिएं और होम्योपैथिक दवाइयाँ लें, प्रिवेंटिव का भी काम करती हैं। जैसे बर्बरिस वल्गरिस, ये आपको हर एलोपैथिक स्टोर पे भी मिल जाएगी, बहुत कॉमन दवा है।
जी। जी।
और किडनी स्टोन में, किडनी स्टोन तो छोड़िए, जो डायलिसिस की प्रॉब्लम, हाइड्रोनेफ्रोसिस आजकल हो रही है, किडनी फेलियर हो रहे हैं दवाइयों की वजह से, इसमें भी होम्योपैथी बहुत कारगर है।
जी। जी जी।
आर्सेनिक एल्बम और नेट्रम म्यूर, ये सारी दवाइयाँ बहुत इफ़ेक्टिव है किडनी के लिए। और किडनी स्टोन में तो हम लोग बोलते हैं पेशेंट से आप दवाइयाँ शुरू कीजिए, तीन महीने के बाद अल्ट्रासाउंड करा लीजिए। हाँ, लेकिन ठीक होने के बाद भी कुछ दिन as a Precaution continue दवाइयाँ चला लीजिए, जिससे स्टोन ना हो।
continue. जी डॉक्टर, जो पेशेंट जिनकी डायलिसिस हो रही है अभी एक साल, डेढ़ साल, दो साल से जिनकी डायलिसिस हो रही है, जिनको नहीं नॉलेज, हमारे कुछ दर्शक ऐसे भी होंगे, तो अब अगर उनको पता चला होम्योपैथी के बारे में तो क्या अब इलाज करा के वो कुछ क्योर कर सकते हैं अपनी किडनी को, जिनकी प्रोसेस शुरू हो गई हो डायलिसिस की?
जी जी, अगर डायलिसिस का प्रोसेस शुरू भी हो गया है, लेकिन कुछ ऐसे homeopathic medicine है जो कि क्रिएटिनिन लेवल को, यूरिया लेवल को एकदम कम करती हैं और कुछ हम लोग साथ में उसको नेचुरल डाइट भी देते हैं।
जी।
जैसे नेचुरल कुछ, जैसे आपने पीपल देखा होगा, हमारे यहाँ पीपल, पीपल के पत्ते को आप देखिए किडनी शेप में होता है, किडनी में बहुत इफेक्टिव होता है।
जी। जी हाँ, वो शेप
अगर पीपल की छाल उबाल के अगर उसका पानी लिया जाए तो किडनी के डायलिसिस के पेशेंट में हम लोगों ने इफेक्टिव है देखा है कि उन लोगों की डायलिसिस का जो रेशियो है वो काफ़ी कम हो जाता है, blood urea level, creatinine level काफ़ी कम हो जाता है। क्रिएटिनिन जब बड़ा होता है तो पूरी बॉडी में उसके टॉक्सिन्स हो जाते हैं, पेशेंट खाना नहीं खा पाता है, वॉमिटिंग होने लगती है, ये सारे सिम्टम होते हैं।
वॉमिट आती है उसे। हम्म।
इनमें होम्योपैथिक दवाइयाँ, मदर टिंचर्स कुछ हैं जो भरा टर्बेंथियम, बोराविया डिफ्यूजा, बर्बरिस, ये सब बहुत इफेक्टिव हैं दवाइयाँ।
जी doctor, high blood pressure, low blood pressure एक बहुत बड़ी दिक्कत है, आज के यूथ में भी दिक्कत है। बहुत कम एज में बच्चों को ब्लड, जनरली ब्लड प्रेशर हर किसी का होता है, बट बहुत कम एज में मैंने देखा है कि कई हमारे साथ के कई कलीग्स हैं, वर्क प्रेशर की वजह से उनको हाई बीपी, लो बीपी की प्रॉब्लम है, तो इसका क्या कुछ क्योर है एलोपैथी?
जी देखिए अलावा जी लाइफ स्टाइल डिजीज़ है।
एलोपैथी के अलावा होम्योपैथी में?
सबसे पहले तो मैं लोगों को यही कहूँगा, मैं एज ए डॉक्टर मैंने खुद योगा सेंटर चलाया है, मैं खुद भी योगा सिखाता था।
जी जी।
लोगों से यही, लोगों को यही सलाह दूंगा कि prevention is better than cure. आप अगर अपने लिए 45 मिनट नहीं निकाल सकते तो ये आपकी प्रॉब्लम है, ये अचीवमेंट नहीं है। इतनी भागा दौड़ी की ज़िंदगी है कि आप 40 मिनट, लोग बाबा रामदेव ने क्या किया, केवल लोगों को सांस लेना ही तो सिखाया और बाद में तो लोगों ने करने लगे। तो कहने का मतलब आप अगर अपने लिए केवल 40 मिनट का टाइम निकालिए, 30 से 40 मिनट प्राणायाम, योगा, थोड़ा सा एक्सरसाइज, वॉकिंग, ये करिए, किसी न किसी बार में एक्सरसाइज ज़रूर करें और आप आप देखेंगे कि आप उससे आपको खुद भी अच्छा लगने लगेगा। और बहुत बार होता क्या है, थोड़ा सा लोगों को किसी टेंशन की वजह से बीपी बढ़ा, लोग दवा शुरू कर देते हैं।
जी जी।
एक बार दवा शुरू हो गई फिर लाइफ लॉन्ग दवा चलती है। दवा ना शुरू करें, अगर उसको अपने डाइट से, नेचुरल मेडिसिन से, अपने खान पीन से, अपने एक्सरसाइज रूटीन से अगर आप ठीक कर लेते हैं तो इससे अच्छी कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि आजकल ये भी देखा गया है कि किडनी प्रॉब्लम की वजह से भी बीपी बढ़ता है।
रूटीन से।
अगर आपकी किडनी पे प्रेशर आ रहा है, आप अननेसेसरी दवाइयाँ खा रहे हैं, पेन किलर्स खा रहे हैं, तो भी बीपी आपका राइज हो जाएगा।
जी जी।
और बीपी और शुगर ये बहुत कॉमन दवाई प्रॉब्लम।
जी। आज के वक्त में शुगर और बीपी बड़ा कॉमन हो गया है, तो शुगर के जो डायबिटिक के पेशेंट है, डायबिटीज़ वाले, उनके लिए क्या कुछ दवाई अवेलेबल है और प्रिकॉशंस क्या कुछ है होम्योपैथी में?
डायबिटीज़ के लिए देखिए, इंडिया एक डायबिटिक कैपिटल हो चुका है, तो डायबिटीज़ का अभी तक वर्ल्ड में कोई ट्रीटमेंट नहीं बना है।
जी।
केवल डायबिटीज़ को मैनेज किया सकता है, उसका ट्रीटमेंट नहीं है।
ओके।
लेकिन मैनेज कैसे किया सकता है? अगर कोई एक्सरसाइज नहीं करना चाहता है, टहलना नहीं चाहता है, अच्छी लाइफ स्टाइल, अच्छे डाइट नहीं लेगा, तो उसकी डायबिटीज़ दवाई लेने के बावजूद नहीं ख़त्म होगी। दवाई लेने के बाद बहुत से लोग समझते हैं कि हम दवा ले रहे हैं कंट्रोल है। दवा लेने के बाद डायबिटीज़ कंट्रोल मतलब वही हो गया कि आपने गाड़ी स्टार्ट कर दी, इंजन स्टार्ट है, ब्रेक और एक्सीलेटर साथ में दबाए हुए हो आप, गाड़ी वहीं खड़ी रहेगी, कुछ ना कुछ देर बाद वो गर्म हो जाएगी और उसके बॉडी पे आपके इफेक्ट आने लगेंगे।
और बंद हो जाएगी।
डायबिटिक रेटिनोपैथी बहुत कॉमन है, रेनोपैथी यानी किडनी, आँखों पे, हमारी स्किन पे, हमारे बालों पे, सब चीज़ों पे डायबिटीज़ का असर होता है।
जी।
और सबसे ज़्यादा न्यूरोपैथी बहुत कॉमन है, नर्व्स पे, पैरों में स्वेलिंग आना, पैरों में झुनझुनाहट होना।
जी। कुछ मैंने देखा है जो पेशेंट्स होते हैं शुगर के, उनके कुछ डिजीज ब्लैक ब्लैक स्किन होने लगती है उनकी लेग्स की।
जी जी, वो ब्लड सर्कुलेशन डिस्टर्ब होने लगता है शुगर में, उसकी वजह से होता है।
जी।
लोग समझते हैं केवल चीनी ना खाना ही शुगर का वो सब्स्टिट्यूट है और लोग शुगर फ्री खाने लगते हैं।
जी। जी।
शुगर फ्री और हार्मफुल है उसमें।
आज के वक्त में ज्यादातर लोग शुगर फ्री के ट्रेंड को फॉलो कर रहे हैं।
जी जी, उसमें एस्पार्टम होता है जो कि हमारी किडनी को सीधा डैमेज करता है, इसलिए शुगर फ्री को अवॉइड करें।
ओके।
कुछ हाँ नेचुरल चीज़ें जैसे स्टीविया एक सब्स्टिट्यूट है, स्टीविया एक प्लांट होता है, उससे बनता है, कुछ कंपनियां बनाती हैं, उसको यूज़ कर सकते हैं।
जी। जी।
और उसके अलावा ऐसा नहीं है कि शुगर फ्रुक्टोज जो होता है वो आप खा सकते हैं फ्रूट्स में, जिसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स थोड़ा लो है, जैसे खरबूजा है, तरबूज है, आपका पपीता है, अमरूद है, ये सारे फल।
जी।
अब डायबिटिक को क्या होता है, अक्सर डॉक्टर सलाह देते हैं फ्रूट्स नहीं खाना। अब फ्रूट नहीं खाएगा तो उसकी बॉडी में और वीक होती चली जाती है, इम्यूनिटी उसकी और लो हो जाती है।
जी। उनकी बॉडी और वीक होती जाती है। जी।
तो फ्रूट्स बहुत ज़रूरी है, ये लाइफ स्टाइल डिजीज़ है।
Antioxidant is very important for everyone.
ji, homeopathy का एक थोड़ा सर्टेन रोल है इसमें।
जी।
अगर दवाइयाँ दी जाती हैं तो उसकी बॉडी की इम्यूनिटी बढ़ती है और उसकी शुगर लेवल ठीक होने लगती है।
डॉक्टर, कैंसर बहुत तेज़ी से अपना पैर पसार रहा है। इंडिया में भी अगर बात करें तो बहुत तेज़ी से, कई जगह तो वाटर भी एक रीज़न है। अभी हम लोगों ने आर्सेनिक की बात करी तो बलिया, पूर्वांचल के कई ऐसे एरिया हैं जिनमें रिसर्च में भी सामने आया है कि आर्सेनिक वाटर की वजह से लोगों को कैंसर का सामना करना पड़ रहा है, उनके हाथों में, पैरों में।
हम्म।
हालांकि अभी तक कोई इलाज उसका नहीं मिल पाया है और गांव के होने की वजह से वो ज़्यादा पैसे भी नहीं खर्च कर सकते। कैंसर का इलाज सिर्फ टाटा इंस्टीट्यूट हम जाते हैं।
सभी के बस का नहीं है।
मुंबई जाते हैं, सबके बस की बात नहीं है। तो होम्योपैथिक बहुत एक्सपेंसिव नहीं है होम्योपैथिक की दवाइयाँ। होम्योपैथिक के द्वारा हम कैसे ठीक कर सकते हैं कैंसर? एक बहुत बड़ी दिक्कत हिंदुस्तान के लिए बनती जा रही है कैंसर।
यस, कैंसर अब बहुत कॉमन हो गया। पहले कहा जाता था ये राज रोग है, बहुत अच्छे जो परिवार हैं उन्हीं लोगों को होता था, लेकिन अब देखा गया है कि बहुत कॉमन है।
जी। हाँ, रेयर ऑफ the rarest में बातें थे।
कैंसर होता क्यों है, कारण उसका क्या है? कैंसर सेल हर इंसान के बॉडी में होती, बस वो कब एक्टिवेट होती।
जी।
ज़्यादातर केसेस में एज ए होम्योपैथ हम लोगों ने देखा है, हमारे पिताजी ने करीब 40 साल प्रैक्टिस की, उन्होंने भी, उनके पास पेशेंट आता था तो वो पूछते थे, कैंसर हमेशा उन लोगों को ही हुआ है या ज़्यादातर होता है जो लोग ग्रीफ में रहे हों।
ओके।
ग्रीफ यानी कि सदमे में, या बहुत उनको अंदर ही अंदर कुछ इंट्रोवर्ट लोग होते हैं जो अपनी फीलिंग्स बता नहीं पाते हैं, तो वो जो अपनी सेल्स होती हैं, कहते हैं ना कैंसर मतलब अपनी ही सेल को खा जाना, तो बॉडी की सेल्स ही अपनी सेल्स को खाने लगती हैं, ऑटो इम्यून डिजीज हो जाती है और वो कैंसर का रूप दे रख लेती है।
एक्सप्रेसिव नहीं होते हैं। ओके।
केवल तंबाकू खाने से कैंसर नहीं होता, लेकिन हाँ तंबा
जी, तमाम लोग तंबाकू खाते हैं जिन्हें कुछ नहीं होता है।
हाँ नहीं होता, लेकिन तंबाकू आप खा रहे हैं, मान लीजिए आपके गाल में अंदर घाव हो गया, अब उसमें फिर आपने खाया, फिर घाव हो गया, किसी घाव को ठीक ना होने दीजिए, बार बार घाव होता रहा तो फिर उसमें आपको कैंसर होने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। तो होम्योपैथिक दवाइयाँ बहुत इफेक्टिव हैं। मैं आपको बताऊं, थर्ड और फोर्थ स्टेज के कैंसर में भी होम्योपैथिक दवाइयाँ उस पेशेंट की लाइफ को बढ़ा देती हैं, उसका पेन को, पेन बहुत ज़्यादा सीवियर होता है। आपने तमाम सेलिब्रिटीज़ को देखा, कीमोथेरेपी, कीमोथेरेपी तो लोग बाल झड़ जाते हैं, स्किन पूरी ख़राब हो जाती है, ड्राई हो जाती है स्किन, खाना पीना नहीं खा पाता है पेशेंट, पूरा वेट लॉस हो जाता है, तमाम दिक्कतें होती हैं।
कीमो के द्वारा बहुत सारे पेन होते हैं, पूरे बाल झड़ जाते हैं।
तो अगर समय रहते अपनी डायग्नोसिस अगर क्लियर हो जाए तो होम्योपैथिक फर्स्ट और सेकेंड स्टेज में तो बहुत अच्छा क्योर भी है। और होम्योपैथिक दवाइयाँ इम्यूनिटी बढ़ाती हैं। पेशेंट सबसे पहले तो कैंसर से डर जाता है, डरना नहीं चाहिए।
जी।
और लोग डरा देते हैं, सलाह लेने लगते हैं क्या हुआ क्या नहीं। अगर पेशेंट डरे ना, आप देखिए जितने भी लोग कैंसर से ठीक हुए हैं उनके अंदर अपने अंदर की अगर आपने इम्यूनिटी बढ़ा ली, दृढ़ शक्ति, हाँ, तो वो फिर आपको कैंसर भी कुछ नहीं कर सकता।
एक दृढ़ शक्ति जो होती है ना कि you won't leave.
युवराज सिंह को देखिए, कैंसर से ठीक हो गया।
जी, सोनाली बेंद्रे दोबारा से उन्होंने अपने करियर में वापस किया।
यस यस,
लेकिन एक बड़ा सवाल उठ गया तो उनके पास पैसे हैं, वो ट्रीटमेंट करा सकते हैं। ऐसे बहुत से लोग हैं कॉमन, जैसे आप हमारे पीजीआई में जाके देख ले, केजीएमयू में जाके देख ले, बहुत से ऐसे पेशेंट की कीमो चल रही है।
घर बिक जाते हैं लोगों के, ज़मीन बिक जाती है कैंसर के।
जी, कुछ गवर्नमेंट फंड से चल रहा है, कैसे कैसे जो कीमो से चला, तो उनके लिए किस तरह से हम होम्योपैथी में उनकी मदद कर सकते हैं?
पहले तो सबसे पहले कि ये जो मैंने आपको बताया मेंटल टेंशन और ये ग्रीफ, जो आजकल गांव में भी हर जगह झगड़े लड़ाई, संयुक्त परिवार एकदम से टूटते जा रहे हैं।
जी। जी, जी।
लोगों को घर में बड़े बुजुर्ग हैं ही नहीं जो उनको बताएं कि ये मान लीजिए कोई प्रॉब्लम है, अगर लगातार कोई भी बीमारी ज़्यादा दिन तक अगर उसको हो गई तो कैंसर भी होने के चांसेस होते हैं।
मेंटल पीस आप क्या
मेंटल पीस और उसके अलावा आपका खान पान और जो हमारी लाइफ स्टाइल हो गई, हमारा खान पीन, जो हमारे जो वेस्टर्न कल्चर्स के जो हमारे फास्ट फूड और ये आ गए हैं, जो बहुत कॉमन काज है एक जो ओटीजी और ये माइक्रोवेव ओवन यूज़ किया जा रहा है, वो भी डेंजरस होता है, कैंसरस होता है अगर उसका खाना खाया जाए तो।
जी। हम्म। जी जी। ओके।
ये मेडिकल रिसर्च में प्रूव हुआ है। तो वेस्टर्न कंट्रीज़ हमारा खाना लेके आ वो खा रहे हैं हल्दी और नीम और वो, और हम उनको कॉपी करते हैं।
और हम उनको कॉपी कर रहे हैं।
तो इसलिए हमारा जो इंडियन खाना है और जो हमारी नेचुरल डाइट है, जो हमारी फ्रूट्स हैं, वेजिटेबल्स हैं, जो उसको अगर आप खाएंगे तो आपको डिजीज़ से लड़ने में बहुत सहायता मिलेगी।
डॉक्टर, लगभग ट्वेंटी ईयर जैसा हमने पढ़ा आपके बारे में, एक्सपीरियंस हो गया आपका होम्योपैथी में, आ, कितना कुछ आपने देखा है कि ट्रीटेबल रही होम्योपैथी और कितना अब एडवांस हो गई है होम्योपैथी पहले से आपके इस ट्वेंटी ईयर में?
एडवांस तो जी जी, हमने अपने फादर से सीखा होम्योपैथी। उन्होंने 40 साल समाज सेवा की और पूरे शहर को वो एज ए टीचर थे वो डिग्री कॉलेज में, लेकिन पूरे शहर में वो फ्री में दवाइयाँ देते थे।
ओके।
एक संस्था थी उससे जुड़े हुए थे, उनके लेक्चर नहीं रखे जाते थे। एक दिन उनका पूरे शहर को बाकी घर पे भी देते थे। तो हम लोग ने उनसे सीखा और देखा कि होम्योपैथी में कभी-कभी तो पेशेंट आके रोने लगता था कि अरे मतलब जो लाइलाज बीमारी होती है, जिसको डॉक्टर कह देते थे यार तुम जाओ इसको आराम करो, इसको कुछ हो नहीं सकता, या तो पैसा लगेंगे बहुत और उसके बस की बात नहीं होती थी। वो बीमारियां जो जड़ से हम लोगों ने ठीक होते देखी। किसी किसी को सर दर्द है, पच्चीसों साल से वो दवा खा रहा है, लीवर की प्रॉब्लम है, लीवर की प्रॉब्लम में होम्योपैथी बहुत इफेक्टिव है। जब देखा जाता है कि लीवर ख़राब हो गया, आजकल लोग नशा करते हैं, उससे भी बहुत फ़र्क पड़ता है।
जी। हम्म। शराब एक बहुत बड़ी दिक्कत है
शराब है और मसाला है, पान है, इन सब चीज़ों से सब केमिकल ही यूज़ हो रहा है।
आजकल। ज़्यादा जो मसाले हो गए, बहुत ज़्यादा मसाले खा रहे हैं लोग, बहुत फास्ट फूड, वो भी लीवर ख़राब करने, आजकल सर बच्चों में भी देखने को मिल रहा है उनको लीवर की प्रॉब्लम जो आ रही है।
जी जी जी। बच्चों में बिल्कुल, बच्चों को देखिए आप, लोग कोल्ड ड्रिंक पिलाते हैं। अब कोल्ड ड्रिंक कितना नुकसान करता है, मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल बताऊं कोल्ड ड्रिंक को।
जी जी।
कोल्ड ड्रिंक को न्यूट्रल करने के लिए करीब करीब 10 लीटर पानी लगता है, अल्कलाइन वाटर, एक कोल्ड ड्रिंक की बोतल को न्यूट्रल करने के लिए।
जी।
तो अगर आपने एक कोल्ड ड्रिंक भी बच्चे को दिया तो लोग कहते हैं मानता नहीं बच्चा, अरे घर में लाइए ही मत ना, कोल्ड ड्रिंक पॉइजन का काम करता है।
जी।
तो इसलिए नेचुरल जूस पिलाइए बच्चों को, फ्रूट्स खिलाइए, लस्सी पिलाइए, दूध की चीज़ें दीजिए, लेकिन कोल्ड ड्रिंक और ये सब चीज़ें कैंसरस भी होता है और बहुत डेंजरस होता है। कार्बन डाइऑक्साइड और उसमें शुगर की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। तो इसलिए अगर अच्छी डाइट लिया जाए और अच्छी चीज़ें लिया जाए और साथ में नेचुरल homeopathic medicine ली जाए तो इन सब चीज़ों से बचा जा सकता है।
जी डॉक्टर, एक आखिरी सवाल, होम्योपैथी एलोपैथी से कितना अलग है और लोग क्यों हो क्यों होम्योपैथी को ज़्यादा चूज़ करें और कितने इफेक्टिव है होम्योपैथी?
ये कहा जाता है कि जो नेक्स्ट पैथी है, नेक्स्ट सेंचुरी की पैथी है, वो होम्योपैथी होने वाली है।
जी जी।
आपने कोरोना टाइम में भी देखा कि कितने लोगों ने, हम लोगों ने अपनी क्लिनिक्स भी खोली और कितने भी लोग जो आ, लोगों को यहाँ तक कि ऑक्सीजन भी लो थी, हम लोगों ने दवाइयाँ दिया, जिनकी जिनको थ्रोट इन्फेक्शन था, उनको चेस्ट इन्फेक्शन था, ऐसे ऐसे बीमारियां हम लोगों ने ऐसी देखी हैं कंडीशन पेशेंट की, पेशेंट अगर घबराया नहीं है और उसको इफेक्टिव से ही होम्योपैथिक दवाइयाँ एक तो बच्चों के लिए सबसे अच्छा है, बुज़ुर्गों के लिए अच्छा है, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और आसानी से उसको लिया जा सकता है और इफ़ेक्टिव भी है, कास्ट इफ़ेक्टिव भी है।
जी।
तो अगर जो बीमारियां जो आपकी कंडीशन सर्जिकल होने जा रही हैं, अगर उसको प्रिवेंशन कर लिया जाए पहले से ही।
जी।
फीमेल डिजीज़ में देख लीजिए बहुत कॉमन है पीसीओडी, यूट्रस की दिक्कत, हार्मोनल प्रॉब्लम।
जी। मेजर मेजर दिक्कत आजकल वुमेन्स की इन्फेक्शन है, यूटीआई इन्फेक्शन है।
यस यस
कहीं भी वो पब्लिक टॉयलेट यूज कर लिया तो यूटीआई इन्फेक्शन हो जाता है उनको, तो इसमें कितना इफेक्टिव है होम्योपैथी?
yes. होम्योपैथिक दवाइयों के साथ साथ में हम बहुत अच्छा एक टिप्स देना चाहेंगे दर्शकों को।
जी जी।
अगर डिटॉक्स वाटर लिया जाए, एक लीटर कांच का जार लीजिए, उसमें खीरा, नींबू, अदरक, हरा धनिया और पुदीना ये काट के डाल दीजिए।
जी। जी।
केवल एक हफ्ते तक पाँच घंटे पड़ा रहने दीजिए, उस पानी को छान के पीजिए। यूरिन इन्फेक्शन कितना भी सीवियर हो वो बहुत जल्दी आराम हो जाता है।
जी।
उसके अलावा होम्योपैथी में एसिड नाइट्रिक, पल्सेटिला, सीपिया, ये कुछ मेडिसिन हैं जो भी बहुत इफेक्टिव हैं।
जी।
ये देखा गया है कि यूटीआई बार बार रिकरेंट होता है, एक बार होने के बाद यस कुछ फिर हो जाएगा।
रिकरेंट यूटीआई कभी ट्रीटेबल नहीं है, थोड़े दिनों बाद फिर वो हो जाता है।
तो अगर आप होम्योपैथिक ट्रीटमेंट लेती हैं तो इसका परमानेंट सोल्यूशन है होम्योपैथी में।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका यहाँ पर आने के लिए और हमारे दर्शकों को इतनी सारी जानकारी देने के लिए।
Thank you, thank you very much, thank you.
तो ये थे डॉक्टर समीर, जिन्होंने बताया कि होम्योपैथी किस तरह से एलोपैथी से अलग है और किस तरह से आप किसी बीमारी को बहुत आगे बढ़ने तक या फिर सर्जरी तक जाने से पहले ही रोका जा सकता है। हम इस खास सेगमेंट में आपकी मुलाकात और भी डॉक्टर से करवाते रहेंगे। देखते रहिए Prime TV. धन्यवाद।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।